हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं पिछले दिनों अच्छा खासा रिटर्न निकाल के दे चुका और अच्छा खासा तहलका मचा चुका उस पेनी शेयर की, जो कि रिन्यूएबल सेक्टर में काम करता हुआ नजर आया है, विंड पावर एनर्जी सेक्टर में काम करता हुआ नजर आया है और फिलहाल अड़तीस रुपये पर ट्रेड करता हुआ नजर आया है। तो हम जिस शेयर की बात कर रहे हैं वो है Suzlon Energy. और Suzlon Energy से संबंधित जो हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में, इस महीने यानी दिसंबर में जितने भी इसको कंपनी को आर्डर मिले हैं उस कंपनी के आर्डर को हम एक एक करके देखने वाले हैं कि आखिर इसको कितने आर्डर मिले हैं, कहां-कहां से आर्डर मिले हैं और जो आर्डर मिले हैं उसके बाद इस कंपनी का भविष्य क्या दिखाई दे रहा है, उसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। और साथ ही साथ ये भी हम देखने वाले हैं कि क्या ये जो कंपनी अड़तीस रुपये के आसपास ये ट्रेड करती हुई दिखाई दे रही है वो फिलहाल पचास रुपये का टारगेट टच करती हुई नजर आएगी या नहीं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं और इन सब जो भी न्यूज़ें आई हैं उनको एक एक करने करके देखने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसके चार्ट पैटर्न की, तो यहाँ पे आप देख रही हैं जो कंपनी है फिलहाल वो अड़तीस रुपये बीस पैसे पे आज ट्रेड करते हुए नजर आई है और इसमें मामूली सी बढ़त दिखाई दी है जीरो पॉइंट वन थ्री परसेंट की। वहीं अगर हम बात करें पाँच दिन के चार्ट पैटर्न की तो लगभग साढ़े तीन परसेंट का रिटर्न निकाल के देता हुआ नजर आया है, जबकि एक महीने की बात करें तो छः साढ़े छः परसेंट का निगेटिव रिटर्न, जबकि छः महीने में इसने अपने शेयर होल्डरों को एक सौ उनचास से पचास परसेंट का रिटर्न निकाल के दे दिया है। वहीं एयरटेल की बात करें तो दो सौ संतावन परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया अपने शेयर होल्डरों को, जबकि एक साल की अगर हम बात करें तो दो सौ साठ परसेंट का रिटर्न निकाल के देता हुआ नजर आया है। अगर वहीं हम बात करें मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की, तो ये जो कंपनी है फिलहाल देख रहे हैं कि एक समय ये चार सौ के आसपास ये ट्रेड करती हुई नजर आई थी, लेकिन अच्छा खासा इसमें डेप्ट होने के कारण, डेप्ट से भरी कंपनी होने के कारण ये कंपनी फ़िलहाल जो है पाँच रुपये से छः रुपये पे गिरती हुई नजर आई थी, लेकिन सरकार की सहभागिता के कारण ये फ़िलहाल बचती हुई नजर आई है और इस समय अच्छा खासा परफॉर्मेंस करती हुई नज़र आ रही है। हम अगर बात करें इसके आर्डर की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि लगातार इसे आर्डर पे आर्डर मिलते नजर आए हैं। अट्ठाईस तारीख को और सत्ताईस तारीख को तो आर्डर मिला ही है। इसके अलावा जो इससे पिछले आर्डर भी मिले हैं उसको भी हम इस वीडियो में ब्रीफ में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम आर्डर की बात करें तो ये अपूर्वा जो एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड है उससे ये मिलता न, हुआ नज़र आया है अट्ठाईस तारीख को, और ये जो आर्डर मिला है ये तीन सौ मेगावाट का आर्डर मिलता हुआ नज़र आया है, जो लगभग एक हज़ार करोड़ का ये आर्डर बताया जा रहा है। और इसमें इस कंपनी का काम क्या है कि ये जो कंपनी बनाने वाली है तीन सौ मेगावाट का, तीन मेगावाट का पूरा एक सीरीज बनाने वाली है जो विंड टरबाइन का और प्रत्येक ये तीन जो है मेगावाट का होने वाला है। तो इस कंपनी के बारे में आप देख रहे हैं कि 300 मेगावाट का जो ऑर्डर मिला है वो ये बता रहा है कि ये जो कंपनी जैसे जैसे आगे बढ़ती जा रही है इसे लगातार ऑर्डर पे ऑर्डर मिलते जा रहे हैं। आगे ये पूरी डिटेल चर्चा कर रहे हैं कि ये जो प्रोजेक्ट मिला है कर्नाटका से मिला है, ये सेकी के थ्रू मिला है और ये 300 मेगावाट का टोटल ये प्रोजेक्ट बता रहे हैं। और ये जो तीन मेगावाट का ईच क्लाइंट जो स्टेट ऑफ कर्नाटका है वहाँ से ये बनाने वाले हैं और जो अपूर्वा एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड है उनके थ्रू ये मिलता हुआ नजर आया है। और इसमें सौ विंड टरबाइन ये फिलहाल बनाने वाले हैं, प्रत्येक जो है तीन मेगावाट का होने वाला है। अब हम अगर बात करें सत्ताईस तारीख के न्यूज़ की तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इस कंपनी को ये एक तरीके से कहा जाए तो एक इनको पेनाल्टी दी गई है, ये लगभग तेरह करोड़ की इनको पेनाल्टी दी गई है जीएसटी जो डिपार्टमेंट है उसके थ्रू, अर्थात लगभग तेरह करोड़ का इनको नोटिस थमाई गई है टैक्स का। और ये जो न्यूज़ निकल के आई है ये छब्बीस छब्बीस दिसंबर का ये अपडेट है जो कि सत्ताईस तारीख को न्यूज़ निकल के सामने आई है। वहीं अगर हम बात करें सत्ताईस तारीख को तो सत्ताईस तारीख को ही एक और न्यूज़ निकल के आती हुई दिखाई दी है और वो जो न्यूज़ निकल के आई है वो फ़िलहाल जो लीडिंग जो नॉर्डिक एनर्जी कंपनी है वहाँ से ये निकल के आती हुई दिखाई दी है और इसे लगभग 100 से 101 मेगावाट का ये आर्डर मिलता हुआ नजर आया है, जिसमें से लगभग तीन मेगावाट का एक सीरीज में ये टरबाइन का विकास करने वाले हैं। और ये जो टरबाइन विकसित होने वाली है उसके बारे में ये पूरा डिटेल से जानकारी देते हुए बता रहे हैं कि ये जो बत्तीस टरबाइन का ये विकास करने वाले हैं जिसमें से 3.15 मेगावाट का प्रत्येक टरबाइन होने वाली है। और वहीं अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो कमर्शियल और इंडस्ट्रियल दोनों होने वाला है जो कि इलेक्ट्रिक जनरेशन के रूप में ये काम करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये कंपनी लगातार आर्डर पे आर्डर प्राप्त करती आ रही है। वहीं अगर हम बात करें तो 27 तारीख को ही इसे एक और आर्डर मिलता हुआ नजर आया था और ये जो आर्डर मिला था ये महिंद्रा सस्टेन है उसके थ्रू ये मिलता हुआ नजर आया था, अर्थात महिंद्रा जो ग्रुप है वहाँ से ये मिलता हुआ नजर आया था 101 मेगावाट का। और इसमें भी ये 108 मेगावाट का एक तरीके से कहा जाए तो टरबाइन का विकास करने वाले हैं और इसमें जो टरबाइन होने वाली हैं टोटल 48 विंड टरबाइन का ये विकास करने वाले हैं और 2.1 मेगावाट का ये टोटल जो है विकास करने वाले हैं, जिसको महाराष्ट्र में इंस्टॉल करने का प्लान चल रहा है। तो अभी तक हमने देख लिया कि इसे लगभग 500 मेगावाट का ये जो प्रोजेक्ट मिलता हुआ नज़र आ रहा है मात्र तीन प्रोजेक्ट में। अब हम अगर बात करें अगले प्रोजेक्ट की तो ये इक्कीस का ये डेट निकल के सामने आया है और ये जो प्रोजेक्ट मिला है ये केपी ग्रुप जो गुजरात का है वहाँ से मिलता हुआ नजर आया है और लगभग 200 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट होने वाला है, एक सौ तिरानवे पॉइंट टू मेगावाट का होने वाला है, जिसमें जो KPI green energy limited से कंपनी है वहाँ से भी ये प्राप्त होता हुआ नजर आया है और एक सौ मेगावाट का ये फिलहाल मिलता हुआ नजर आया है। वहीं अगर हम बात करें तो इसमें टोटल जो है बानवे विंड टरबाइन का सप्लाई ये करने वाले हैं और जो 2.1 मेगावाट का प्रत्येक ये होने वाला है। और इसमें जो विंड सोलर हाइब्रिड के थ्रू ये state transmission utility tariff base ये होने वाला है। और ये जो टोटल प्रोजेक्ट का कास्ट बताया जा रहा है लगभग 550 करोड़ का टोटल कास्ट बताया जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि लगभग इसे 700 के आसपास 700 मेगावाट का प्रोजेक्ट मिलता हुआ अभी तक दिखाई दे दिया है। कुल मिलाकर हम बात करें तो इसे लगभग 800 मेगावाट का प्रोजेक्ट जो है दिसंबर में मिलता हुआ नजर आया है। 800 मेगावाट का ये विंड टरबाइन ये बनाते हुए नजर आएंगे। और एवरेज अगर हम बात करें तो लगभग 3 मेगावाट का प्रत्येक ये विंड टरबाइन बनाने वाले हैं, जिसका फ़ायदा इस कंपनी को आने वाले समय में मिलता हुआ दिखाई देगा। और चूंकि आप जानते हैं ये जो कंपनी है Suzlon Energy Ltd share, ये फ़िलहाल डेब्ट से भरी कंपनी है, जिसका रीस्ट्रक्चरिंग करके फ़िलहाल इसे एक कंपनी के रूप में स्थापित कर दिया गया है, जिसमें न केवल न केवल एलआईसी की अच्छी खासी भागीदारी है, बल्कि इसमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के भी अच्छी खासी भागीदारी बनी हुई है। और जिस तरीके से ये कंपनी लगातार ग्रोथ दिखाते जा रही है, लगातार इसे आर्डर पे आर्डर मिलते जा रहे हैं और उसी संदर्भ में लगभग दिसंबर में 800 मेगावाट का विंड टरबाइन बनाना है इसे, उसी संदर्भ में ये लगातार ग्रोथ दिखाता जा रहा है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपको बताना चाहेंगे कि इस कंपनी के बारे में कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले इसकी पूरी डिटेल जानकारी लेते हुए कोई भी इन्वेस्टमेंट करिएगा, क्योंकि फ़िलहाल ये जो कंपनी है इसका मार्केट कैप अच्छा खासा है। हालांकि इसका प्राइस तो बहुत कम है, लेकिन इसका मार्केट जो कैप है वो अच्छा खासा है और साथ ही साथ इसमें ग्रोथ की संभावना भी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जो गवर्नमेंट, वर्तमान गवर्नमेंट है उसे अच्छा खासा सपोर्ट भी इस कंपनी को मिलता हुआ नज़र आ रहा है। और ये जो कंपनी है इसका फ्यूचर भी बहुत ब्राइट नज़र आ रहा है। अब हम अगर बात करें आज के डिलीवरी पैटर्न की, तो इसमें जो आज का डिलीवरी पैटर्न दिखाई दे रहा है उसमें टोटल क्वांटिटी जो ट्रेड हुई है चौवन लाख से साढ़े चौवन लाख ट्रेड होता हुआ नजर आया है, जिसमें से लगभग पूरा का पूरा डिलीवरी के रूप में उठता हुआ नजर आया है। जबकि आज में, आज कंपनी में अच्छी खासी, आज शेयर में अच्छी खासी जो गिरावट तो नहीं हुई है, लेकिन मामूली सी बढ़त दिखाई दे दिया है। फिर भी इसमें लगभग सौ परसेंट की डिलीवरी उठती हुई नजर आई है, जो ये बता रहा है कि ये जो कंपनी में इन्वेस्टरों का भरोसा कितना ज़्यादा है। और ये भरोसा हो क्यों ना, क्योंकि एक महीने में 800 मेगावाट का प्रोजेक्ट किसी भी कंपनी को मिलना ये दिखा रहा है कि कंपनी पे अन्य कंपनियों का ट्रस्ट कितना ज़्यादा है। और इस कंपनी में एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि कोई भी इन्वेस्टमेंट करिएगा उससे पहले इस कंपनी के बारे में पूरी डिटेल जानकारी ज़रूर लीजिएगा। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पे मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।